जय हिंद दोस्तों, ALL INDIAN JOBS में आपका स्वागत है। मैं राहुल राज। तो आज हम बात करने वाले हैं आरपीएफ, ठीक है। आरपीएफ की जो भर्ती निकल के आ चुकी है, मैंने इसके पिछले वीडियो में आपको बता चुका हूं इसके सारे डिटेल्स वाला, जिसमें आपको पोस्ट क्या है, क्वालिफिकेशन क्या है, एज क्या है, height, chest, weight, running, high jump, long jump, इसके फुल डिटेल्स आपको वीडियो में पहले बता चुका हूँ। अब नेक्स्ट वीडियो आज हम बात करने वाले हैं, पहले सबसे पहले बात करेंगे आरपीएफ सब इंस्पेक्टर के लिए कि इसका Syllabus क्या है, ठीक है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, निगेटिव मार्किंग में कितना नंबर कटेगा, Exam Pattern क्या है, किस किस सब्जेक्ट से क्वेश्चन आएंगे और किस किस चैप्टर से क्वेश्चन आएंगे। आज मेन हम इस पर पांच प्रश्नों पर बात करने वाले हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा प्लीज़ लाइक कर दीजिए, आपसे यही हम सपोर्ट करना चाहते हैं। और साथ ही आपसे एक रिक्वेस्ट है, भारतीय होने के नाते आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहते हैं, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में एक जय हिंद जरूर लिखिएगा, मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा। चलिए आगे की ओर चलते हैं, कहीं भी डाउट हो कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला है। तो फ्रेंड, जैसे कि आपको सबसे पहले डिस्प्ले पर दिख जाएगा आपको RPF sub inspector syllabus SI यानी सब इंस्पेक्टर Syllabus, ठीक है। सबसे पहले आपको ये जो भर्ती होने वाली है इंडियन रेलवे के अंतर्गत ये भर्ती होती है आरपीएफ के, ठीक है, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स यानी आरपीएफ। इसमें आपका पोस्ट का नाम क्या है, आरपीएफ यानी सब इंस्पेक्टर पदों पर आपकी भर्ती है। अब बात करने वाले हैं इसके Syllabus, जो एग्जाम होगा वो आपके कहाँ नेशनल लेवल से आपके एग्जाम होगा, ये आपका स्टेट वाइज नहीं होता है, नेशनल लेवल आपका होता है। एग्जाम का मोड क्या रखा गया है, ऑनलाइन रखा गया है, एप्लीकेशन मोड भी ऑनलाइन रखा गया है। इसके लिए मैंने आपको ऑलरेडी नोटिफिकेशन वाला वीडियो बता चुका हूँ। जो आपकी एग्जाम टाइमिंग रहने वाली वो आपके टोटल नब्बे मिनट रहने वाला है, ठीक है, कितने नब्बे मिनट रहने वाला है। प्रत्येक क्वेश्चन आपका वन मार्क्स का होगा, ठीक है, प्रत्येक क्वेश्चन आपका वन मार्क्स का होगा। और साथ ही यहाँ निगेटिव मार्किंग वन बाई थ्री रखा गया है, ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखना पड़ेगा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हम आपको इसमें बताने वाले थे कि Syllabus में निगेटिव मार्किंग के लिए बहुत ही ये अच्छा योगदान रहता है। जो आपको कंफर्म क्वेश्चन है उसी को टच करिए, गलत पर ध्यान ना ही दिया जाए तो बहुत अच्छा होगा। अब बातें जो एग्जाम, इसमें पंद्रह लैंग्वेजों पर आपका एग्जाम होगा, ठीक है, तो कौन कौन से लैंग्वेज होंगे आपको इसको भी बारे में बताएंगे। चलिए सबसे पहले हम आपको लैंग्वेज दिखा दें कौन कौन से लैंग्वेज से आपके एग्जाम होंगे, किस किस लैंग्वेज में आपका एग्जाम होगा यहाँ दिख जाएगा लैंग्वेज। सबसे पहले इसकी बात करें, नॉर्मली हिंदी और इंग्लिश, इंग्लिश लैंग्वेज तो आपके लगभग सारे फ्रेंड्स कराते हैं। उसके बाद जो आपका राष्ट्रीय लैंग्वेज है उसके अंतर्गत आप जो मातृभाषा में अगर आप एग्जाम देना चाहते हैं इसमें पंद्रह लैंग्वेज को दिया जाएगा। किस किस, इंग्लिश, हिंदी, उर्दू, तमिल, तेलुगु, कोंकणी, मलयालम, कन्नड़, मराठा, गुजराती, बंगाली, उड़ीसी, असामी, मणिपुरी और पंजाब। ये आपको पंद्रह लैंग्वेज में आपका एग्जाम होगा, जिस आप लैंग्वेज सेलेक्ट करके अपना एग्जाम दे सकते हैं। ये आपको एग्जाम के ही समय पूछा जाएगा कि आप किस लैंग्वेज में आपको एग्जाम देंगे। फॉर्म फिल करते वक्त भी आपसे ये पूछा जाएगा, तो आप अपना जिस लैंग्वेज में देना चाहते हैं एग्जाम ये आप दे सकते हैं। आगे चलते हैं, तो इसकी जो पंद्रह लैंग्वेज के बारे में मैं ये बता दिया। उसके बाद हम बात करते हैं आपको कि जो सिलेक्शन प्रोसेस है, ठीक है, वो क्या है। पहले आपका first of all computer based आपका एग्जाम होगा, ठीक है। फिर आपका फिजिकल्स होगा। फिजिकल्स में क्या क्या होगा मैंने उसके ऑलरेडी वीडियो आपको बता चुका हूँ। नेक्स्ट वीडियो एक लेंगे जिसमें फुल्ली फिजिकल्स के लिए ही आपकी बात करेंगे, किस प्रकार होगा, क्या क्या आपको करवाया जाएगा और किस प्रकार आपका रनिंग होगा इस टू जेड, ठीक है, प्रीवियस ईयर जैसे हुआ था, ठीक है। उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई उसी दिन हो जाएगा। चलिए आगे बात करते हैं। सबसे पहले हम बात कर ले आपको सिलेक्शन प्रोसेस। तो सिलेक्शन पहले मैं ऊपर ही बता चुका हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल आपका सीबीटी एग्जाम यानी कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा। कौन सा? कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम सीबीटी होगा, जो आपको हर एक स्टूडेंटों को आपको करना है। ये आपका ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है, जिसमें आपको 100 क्वेश्चन रही रहने वाले हैं, आपको इसमें 120 क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है। कितने? 120 रहेंगे, 100 वाला नहीं है इसमें, ठीक है ना। 120 और 90 मिनट का समय रहेगा। चलिए आगे बात करेंगे, उसके बाद फिजिकल्स होगा, फिर आपका डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई होगा। अब बात करते हैं एग्जाम पैटर्न्स के लेकर। तो एग्जाम पैटर्न्स में सबसे पहले आपको दिख जाएगा, यहाँ मैं एक चीज़ आपको दिखला दूँ कि इसमें देखिए यहाँ साफ साफ कर दिया गया है कि आपको कितना क्वेश्चन रहने वाला है। क्वेश्चनों की संख्या 35 रहने वाला है और 35 मार्क्स का होगा, ठीक है। और यहाँ आपका जीएस और जीके जीएस और करंट अफेयर्स जो क्वेश्चन रहेंगे 50 क्वेश्चन रहेंगे, 50 अंक का रहेंगे, ठीक है। रीजनिंग से जो क्वेश्चन रहने वाले 35 क्वेश्चन रहेंगे, 35 अंक का होने वाले हैं। टोटल समय अवधि आपके पास 90 मिनट का रहने वाला है, ठीक है। जो आपको देखिए यहाँ आपका 120 क्वेश्चन है, ठीक है, और यहाँ समय आपके लिए बहुत कम रखा गया है इसलिए, लेकिन एक यहाँ बेनिफिट ये है कि आपको जीके जीएस में आपको 50 क्वेश्चन दिए जा रहे हैं, वे वन लाइनर क्वेश्चन हो या थोड़ा लॉन्ग भी हो, लेकिन आपको समय कहाँ बचेंगे, ये आपके जीके जीएस में बचेंगे, जो आपको कहाँ आपको मैथ में और रीजनिंग में बेनिफिट करेंगे। टोटल क्वेश्चनों की संख्या कितनी हो जाएगी हमारी, 120 क्वेश्चन हो जाएंगे और आपको 120 क्वेश्चन को आपको 120 अंक हो जाएगा और इसको कंप्लीट कितने करना है, 90 मिनट में आपको कंप्लीट करके आपको वर्दी ले लेना है, ठीक है। और आपके जो मेरिट भी बनेंगे तो आपको रिटर्न के एग्जाम के ही अंदर बनने वाले हैं, ये नहीं कि आपको फिजिकल्स भी नंबर जुटेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। आगे चलते हैं, तो अब हम बात करेंगे कि आपको जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे किस किस विषय से और किस किस चैप्टर से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इसके रिगार्डिंग बात करेंगे। तो जैसे सबसे पहले बात कर लें आपको कि 50 क्वेश्चन रहने वाले हैं 50 अंक के। ये कितने, ये रहेंगे जीके, जीएस और करंट अफेयर से क्वेश्चन रहने वाले हैं। तो हिस्ट्री हो, मतलब इतिहास हो, कला हो, संस्कृति हो, भूगोल हो, अर्थशास्त्र हो, सारा डिटेल्स मैं बताऊंगा किस किस विषय से और किस किस चैप्टर से क्वेश्चन रहने वाले हैं। तो चलिए ऊपर की ओर चलते हैं, स्क्रॉल करते हुए आपको यहाँ दिख जाएगा, ठीक है, विषय, ठीक है, ये आपको करंट अफेयर से रहेंगे। तो ये आपको करंट अफेयर से पांच टॉपिक महत्वपूर्ण है जो आपको दिखने दिए। घरेलू समाचार यानी आपके आसपास के जो घटना होंगे उसके आपके क्वेश्चन रहेंगे। अंतर्राष्ट्रीय समाचार यानी आपके भारत के अलावा और किसी भी देश में क्या घटना हो रहा है इसके भी क्वेश्चन रहने वाले हैं। राजनीतिक अपडेट से भी रहने वाले हैं, ठीक है। सामाजिक मुद्दे यानी जो आपके समाज में कौन सा घटना कब हुआ, क्यों हुआ, किसके क्या बदलाव हुआ, किसका प्रमोशन हुआ, कौन से खेल जीता, इससे भी क्वेश्चन करंट अफेयर में रहने वाले। हमारे समाज में की घटनाएं और विकास, ये सारे भी आपके रहने वाले हैं। अब आगे बात करते हैं, देखिए नेक्स्ट, लंबा थोड़ा वीडियो जाएगा लेकिन हम एक एक चीज़ की ओर बात करेंगे भारतीय इतिहास के बारे में, ठीक है। तो ये प्राचीन भारत, मध्यकालीन भारत और आधुनिक भारत, तीनों से आपके क्वेश्चन रहेंगे। ये नहीं कि आपका से दो से रहने, इसमें आपको तीनों से रहने वाले हैं। और बात कर लें यहाँ कला और संस्कृति से, तो देखिए दृष्ट कला, कला प्रदर्शन, साहित्य, कविता, संगीत और नृत्य, ये चार टॉपिक आपको रहने वाले हैं, ठीक है। करते हैं भूगोल से जो क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है, वो आपका कौन है, भौतिक भूगोल, विश्व भूगोल और पर्यावरण मुद्दे, इससे क्वेश्चन रहने वाले हैं। नागे आगे बात करते हैं अर्थशास्त्र से, ठीक है, अर्थशास्त्र भी आपके तीन मुद्दे क्वेश्चन रहने वाले हैं, ठीक। आगे चलते हैं और बात करते हैं सामान्य राज्य व्यवस्था से, जो आपको ये भी तीन क्वेश्चन, सामान्य एवं प्रशासन से, राजनीतिक संबंध से और कानूनी दंड से, ढांचा से, जो आपके कानून किस प्रकार लागू हुए हैं, किस प्रकार हैं, इसके रिगार्डिंग से बात करेगा। चलिए अब बात करते हैं इसमें सिंपल अगला क्वेश्चन पर पूछे जाएंगे आपके भारतीय इतिहास, सॉरी भारतीय संविधान से, मौलिक अधिकार, आपका राज्य नीति निर्देशक तत्व, संशोधन प्रक्रिया से आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आगे बात करते हैं खेल से भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, खेल से भी आपको तीन मुद्दे रहेंगे और सामाजिक विज्ञान से भी आपके रहेंगे। तो सामाजिक विज्ञान में आपका भौतिक विज्ञान भी, रसायन विज्ञान भी और जीव विज्ञान भी, तीनों से आपके क्वेश्चन रहने वाले हैं। ये आपका हो गया जीके, जीएस और करंट अफेयर के पॉइंट्स जो आपको हमने बता दिया। आगे चलते हैं, अब हम आगे बात करने वाले हैं आपको गणित के किस किस चैप्टर से क्वेश्चन रहने वाले हैं, ठीक है। संख्या प्रणाली, संख्या प्रणाली से आपके पांच क्वेश्चन से, क्या बोलते हैं, पांच विषय से क्वेश्चन रहने वाले हैं। तो पांच इसमें कौन कौन से, प्राकृतिक संख्या, पूर्ण संख्या, पूर्णांक, भिन्न, ठीक है। उसके बाद पूर्ण संख्या से आपको रहेंगे, ठीक है, दशमलव और भिन्न से रहने वाले हैं, दशमलव भाग, भिन्न, दशमलव की संरचना, ठीक है। और नेक्स्ट हम बात करें संख्या के बीच संबंध, संख्या के बीच संबंध में आपको रहेंगे जिसमें तीन क्वेश्चन रहने वाले हैं, ठीक है। ठीक है, आपको भाज्य, भाज, गुणनखंड, एलसीएम, एचसीएफ, इस सबसे भी आपके क्वेश्चन रहने वाले हैं। आगे चलते हैं नेक्स्ट मौलिक अंकगणित से, जिसमें आपका जोड़, घटाव, गुणा, विभाजन, इस सबसे क्वेश्चन रहेंगे। ये आपको सजा कर ऐसे देखने में आसान लगेगा, लेकिन आपको जब क्वेश्चन मिलेंगे वो आपको प्रतिशत से भी क्वेश्चन रहने वाले हैं, ठीक है, अनुपात से अनुपात से भी, औसत से भी क्वेश्चन रहने वाले हैं। एक एक चैप्टर में आपको सजा दिया हूँ ताकि आपको दिक्कत ना हो, ठीक है। सही यही बात करें किससे, साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज से भी, लाभ हानि से भी क्वेश्चन रहने वाले। लाभ हानि में आपको, ठीक है, अंकित मूल्य और विक्रय मूल्य, क्रय मूल्य, सारा डिटेल्स इसमें दिया गया है। छूट से भी क्वेश्चन रहने वाले हैं आपको, क्षेत्रमिति, समय दूरी से भी क्वेश्चन रहने। अब बात करते हैं आपके रीजनिंग के किस किस क्वेश्चन रहने वाले हैं, ठीक है। तो रीजनिंग के बारे में हम बात कर ले, सबसे इंपॉर्टेंट ये भी है। रीजनिंग में आपको देखिए उपमा से भी क्वेश्चन रहेंगे कितने, दो आपके उपमा से भी क्वेश्चन के मुद्दे उठाए जा सकते हैं। नेक्स्ट चलते हैं, आपको एक एक चैप्टर का हमने नाम इसमें शो कर दिया, आप इसे अंडरलाइन करके अपने बुक में ले सकते हैं। अगर आपको ये चाहिए तो मैं अपना व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप में इसको मैंने सेंड कर देता हूं, जहां से आप ये देखकर डाउनलोड कर सकते हैं और साथ ही आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। एक एक चैप्टर बाय चैप्टर मैंने आपको इसमें बता दिया गया है। तो फ्रेंड अगर आपको कहीं भी डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, ये तो आपके रीजनिंग के सारे पॉइंट्स हैं। अब हम बात थोड़ा सा हल्का फुल्का जान लेते हैं शारीरिक मापदंड की ओर से, ठीक है। जो आपको देखिए चेस्ट रखा गया है, हाइट क्या रखा गया है, इसके रिगार्डिंग बात कर ले। अगर आप यूआर कैटेगरी और ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको जो एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हाइट होना चाहिए, ठीक है। अगर एक सौ पैंसठ से कम है तो आपको दिक्कत आ सकती है। एस सी एस टी के लिए 160, अगर आप ये इन सब राज्यों से बिलोंग करते हैं तो आपका एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर होना चाहिए। अब यही चेस्ट की बात कर ले, आपका अस्सी से पचासी और यहीं चेस्ट में एस सी एस टी की बात कर ले तो सेवेंटी सिक्स पॉइंट टू से लेकर एट्टी वन पॉइंट टू रहना चाहिए। यहीं अस्सी से पचासी इन लोगों का भी रहने वाला है। ये है पुरुष वर्गों के लिए और यही सेम महिला वर्गों के लिए है, जो आपको हाइट क्या रखा गया है, आपका एक सौ सत्तावन रखा गया है, एस सी एस टी एक सौ बावन और इन सब राज्यों से अगर आप बिलोंग करती हैं तो आपको एक सौ पचपन रखा गया है। तो फ्रेंड इस वीडियो में इतना ही। जब तक लिए जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।